आज हिसार के गुरु जंबेश्वर युनिवस्टी के चोधिर रणबीर सिंग ओडिटोरियम में इंसो छातर संगठन ने अपना सत्रवा स्थापना दीवस मनाया इस मोके पर हिसार के पूर सांसद एवं जेजीपी के सर्वोच नेता दुश्यन चोटाला ने बतोर मुखे तीटी शिर्कत की कारे क्रम की शुरुवात इंसो के रास्टे अधिक्ष दिगविजे सिंग चोटाला, हिसार के पूरसांस, दुश्यन चोटाला और जेजीपी पार्टी के परदेश अधिक सरदार निशान सिंग ने जोत प्रजबुलित करके की कारे क्रम में पहुंची मुख्य तीटी एवं वसिष्ट अतितर जनों को पगड़ी पहना कर एवं हल भेट करके समानित किया गया इनसो के स्थापना दिवस पर पंजाबी कलाकारों ने जिसमें गौल्डी गिल अर नेत गगन कोकरी सुमित गोष्वामी सहित अनेक कलाकारों ने प्रसूतियां दी और समाभांधा इनसो ने अपना स्तारवा दिवस हरियाना नशामुक्ति अभियान के रूप में मनाया इनसो के मंच से बोलते हुए जेजीपी के नेताओं एवं अन्य संगटनों के लोगों ने परदेश को नशामुक्त बनाने की बात कही इनसो के रास्चे देख्ष दिगविजे सिंग चोटाला ने अपने संबोधन में कहा कि इनसो देश का सबसे बड़ा चातर संगटन है और इनसो ने हमेशा चातरों के भलाई के लिए कार्ये किया है हिसार के पूरसांसत दुश्यन चोटाला ने इनसो के स्थापना दीवस पर इनसो कारेकर्टाओं को संबोधित करते हुए कहा कि इनसो ने ही सरकार के खिलाफ लड़ाई लड़कर चातर संगटनाव को बहाल करने का काम किया दुशन चोटाला ने कहा कि इंसो एक ऐसे संगटन है जिसके नाम वर्ल्ड के कई रिकोर्ड है उन्होंने कहा कि रख्तदान शीविर पेड लगाओ अभियान और अन्य ऐसे समाजी कारिय अभियान है जो इंसो ने सबसे अधिक चलाए है दुशन चोटाला ने धारा 370 और 35 एपर बोलते हुए कहा कि जेजीबी पार्टी देश के रास्टिपती और केंडर की सरकार के साथ है और भधाई देती है देश में एक देश का सविधान लागू करने की शुरुवात हो चुआ आज इंसो का सत्रवा स्तापना दिवस है इस प्रकार से 2003 के अंदर लॉक्टर जे सिंग चोटाला जी ने जन्नायक्सवग्य चोधरी देवी राज जी के सपने को जहां चात्र राज इनिती में इस्सेदारी अर्याना के युवाओं की विभड़े एक पौदा लगाया था इस तापना दिवस पर ये मुहीम शुरू करी है कि परदेश के अंदर जो नशा दिन प्रती दिन पढ़ता जा रहा है आज उसके विरोध में इस तापना दिवस पर रियाना परदेश से नशा मुक्ति की ओर हम समर्पित करें और रियाना परदेश के तमाम चात्र चात्रा हमारा प्रदेश जाना जाता था दूद ड़ी में खाना तेश अमे देश अरियाना, और आज नशा कई ना कई 엘मारी जढों को कमजोर कर रहा है। और आज खेलों के अंदर हो, शिक्षा के अंदर हो, जिस पर तरीके से अर्याना ने ग्रोथ दिखाई, कहीना कहीन नशा उस पे एक विराम लगाने का काम कर रहा है। और आज हमें एक होकर इसके वुरुद में लड़ाई को लड़ना चाहिए। कहीना कहा है, जो कि हम कह सकते हैं मोल अमारे प्रदेश में दुशा है, इनकी जड़ोटों आज हैं समापते करेंदाजी। धारा 370 को लेकर के राजे सभायम उस पे जेजीपी का क्या रूप है। कि हमने तो पहले भी सरकार से निरंतर जबने मेंबर ऑफ पार्लेमेंट था जब जब उनसे चर्चा हुआ। ये मांग करी हैं कि सरकार गंबीरता के साथ इस विशे को टैकल करने का काम करें। पंगरा सौ से ज़्यादा जबान हमारे शहीद हुए है। और इस पूरे अर्से के अंदर सरकार दुआरा एक ठोस कदम आज उठाया है। जन्नायग जन्ता पार्टी। उनके इस कदम के साथ पूरी तोर पर आज खड़ी है। और हम तो चाहते हैं क्योंकि अर्याणा की दर्ती वो दर्ती है जिससे इंडियन आर्मी में हर दस्वा जवान है। और जबू कश्वीर के ट्रिबुलेंस की वज़े से। के वर मां तर धारा 370 की बात नहीं थी। आज 35 ए भी उसका हिस्सा है। जिसकी वज़े से जो हमारे आम फोर्स के जवान थे, चाहे वो पैरा मिल्टरी के हों, चाहे वो मिल्टरी के हों, उनकी जान को निरंतर, जहां external forces से खत्रा था वहीं, इंटर्नल ब्रेट टर्रिरिर्जम से भी कही नागई नुकसान था। आज सरकार में जो कदम उठाया है जो सरानी है जनाय गिर्ता पार्टी पूरी तोर पर देश की यूनिटी और इंटेग्रिटी और एक कॉंस्टिटूशन जो सब के लिए बराबर हो उसकी पक्षिदर है और सरकार के इस फैसले के साथ कॉंग्रेस पार्टी इसको लोकतंतर की हत्या बता रहे है जो काम कॉंग्रेस ने जो बीज बोए है और उसका नतीजा है कि हमारे देश के एहम हिस्सा जम्हो कश्मीर जो था उसकी जो आज हालात बनी है मैं मांता हूं कि उनके कारणामों की बदोलत आज जम्हो कश्मीर के यह आलात है और आज अगर वो इसका विरोध करती है तो कही ना कही वो देश की आम्ड फोर्सेज को आज भी एट रिस्क रखना चाहती है